फरवरी 2022 में रशिया ukraine के संघर्ष की शुरुआत के बाद से ही इस संघर्ष के दायरे में आने वाले अलग अलग क्षेत्र लगातार चर्चा का विषय रहे हैं। लेकिन शायद ही कोई ऐसा क्षेत्र होगा जो Crimea से ज़्यादा चर्चा में रहा हो, क्योंकि Crimea का सामरिक महत्व ही कुछ इस प्रकार का है। इसलिए कुछ एक्सपर्ट्स ये भी मानते हैं कि रशिया ukraine संघर्ष की शुरुआत वास्तव में फरवरी 2022 से न होकर के फरवरी मार्च 2014 के उन महीनों से होती है जब रशिया ने Crimea पर अपने नियंत्रण की स्थापना की थी। वर्ष 2013 में ukraine में उभरे एक पॉलिटिकल अपराइजिंग, ukraine में उभरे एक लोकप्रिय राजनीतिक आंदोलन के बाद वहां पर रशिया समर्थित सत्ता का पतन हो गया और उसके बाद फरवरी मार्च 2014 में रशिया ने Crimea को अपने नियंत्रण में ले लिया। एक बार फिर से Crimea Crimea ब्रिज पर हुए हमले के कारण चर्चा में है। स्वागत है आपका Drishti IAS के IN NEWS प्रोग्राम में। मेरा नाम है मनीष। आज का हमारा टॉपिक है Crimea ब्रिज पर हमला। फिर हमला, जानिए क्या है कारण। फिर हमला इसलिए क्योंकि इस पर यह दोबारा हमला हुआ है। अक्टूबर 2022 में इस पर पहले भी हमला हो चुका। ये हमले की कुछ सामान्य तस्वीरें हैं। आप देख सकते हैं कि इस ब्रिज का एक हिस्सा किस तरह से अस्त व्यस्त हो गया है और रशिया की मुख्य भूमि से Crimea को जोड़ने वाला ये एक ब्रिज है। ये Crimea ब्रिज है जिस पर हमला हुआ है। सबसे पहले देख लेते हैं कि हमारे इस टॉपिक के अंतर्गत चर्चा के क्या बिंदु रहेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि खबर क्या है, इसके बाद Crimea ब्रिज की भौगोलिक अवस्थिति के बारे में जानेंगे, फिर जानेंगे कि आखिर हमले के लिए कौन जिम्मेदार है, अगर किसी देश ने हमले की जिम्मेदारी ली है तो वो कौन है और क्या बातें कही हैं। इसके बाद क्रीम, Crimea ब्रिज का सामरिक महत्व जानेंगे। जाहिर सी बात है कि अगर Crimea ब्रिज पर हमला हुआ है तो निश्चित रूप से उसका कुछ ना कुछ महत्व होगा और उस सामरिक महत्व के दृष्टिकोण में हम इसका विश्लेषण करेंगे। अंत में आपके लिए एक प्रश्न होगा, ये प्रश्न IAS की मुख्य परीक्षा से जुड़ा होगा और जैसा कि आप जानते हैं कि IAS की मुख्य परीक्षा के सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के खंड अंतर्राष्ट्रीय संबंध से ये टॉपिक जुड़ता है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि खबर क्या है। खबर इंडियन एक्सप्रेस न्यूज से ली गई है और खबर है attack on Crimea bridge, what happened, what is, why it is significant. जैसा कि मैंने बताया कि Crimea ब्रिज पर दो स्ट्राइक हुई हैं। एक स्ट्राइक सुबह तीन बजकर के चार मिनट पर और दूसरी स्ट्राइक तीन बजकर के बीस मिनट पर। इस हमले में दो व्यक्ति मारे गए हैं और एक लड़की गंभीर रूप से घायल हो गई है। इस हमले के महत्व के बारे में या इस Crimea ब्रिज और Crimea पेनिनसुला के महत्व के बारे में हम सामरिक महत्व के सेक्शन में चर्चा करेंगे। Crimea ब्रिज की भौगोलिक अवस्थिति क्या है? दरअसल इस Crimea ब्रिज का निर्माण वर्ष 2018 में करवाया गया था और ये राष्ट्रपति पुतिन की सबसे महत्वाकांक्षी योजनाओं में शामिल था।
वर्ष 2014 के फरवरी मार्च में इस पर Crimea के क्षेत्र पर रशिया ने रशिया ने अपना नियंत्रण में ले लिया था और रशिया की मुख्य भूमि से Crimea को जोड़ने वाला एक ब्रिज का निर्माण 2018 में हुआ। इस ब्रिज को कहते हैं kerch bridge, क्योंकि Crimea का कर्च क्षेत्र यहाँ पर पड़ता है। साथ ही ये जो कर्च स्ट्रेट है, ये अजोव सागर को ब्लैक सागर से जोड़ती है। इसको कहा जाता है kerch bridge और यहीं पर यह हमला हुआ है। ये एक रेल एंड रोड ब्रिज है, इसका रोड सेक्शन ये है और रेल सेक्शन ये है। इसके रोड वाले सेक्शन पर यह हमला हुआ है। आखिर इस हमले के लिए कौन जिम्मेदार है? प्रारंभ में हमले के बाद ये कॉन्फ्लिक्टिंग दावे किए गए। ukraine की तरफ से कहा गया कि बेसिकली ukraine द्वारा अपने क्षेत्रों को वापस लेने के लिए जो पूर्वी ukraine में काउंटर ऑफेंसिव प्रोग्राम चला रहा है, चलाया जा रहा है, उस पर बड़े स्तर पर हमले करने के लिए और अपने हमलों को वैधता प्रदान करने के लिए रशिया ने खुद ये हमला किया है, ताकि वो बड़े स्तर पर ukraine पर दोबारा हमला कर सके और उसके हमलों को एक वैधता मिल जाए। रशिया का सीधे तौर पर कहना है कि ukraine के द्वारा ही ये स्ट्राइक की गई है। ये प्रारंभ में किए गए कुछ दावे थे। बाद में ukraine के द्वारा, ukraine की सिक्योरिटी सर्विसेज के द्वारा इस हमले की जिम्मेदारी ले, ले ली गई। यूक्रेन सिक्योरिटी सर्विसेज, जिसको एसबीयू कहते हैं, उसका कहना है कि ये हमारे और हमारी नेवल यानी यूक्रेन नेवल फोर्सेस के द्वारा किया गया एक जॉइंट ऑपरेशन है। इसके बाद ukraine के digital transformation minister Mykhailo Mykhailo Fedorov के द्वारा भी ये कहा गया कि ये बेसिकली नेवल ड्रोन्स के माध्यम से किया गया, ukraine के द्वारा किया गया हमला है। तो स्पष्ट हो जाता है कि ये ukraine के द्वारा ही किया गया एक हमला है। यह हमला क्यों हुआ? बेसिकली सामरिक महत्व को अगर आप ukraine में Crimea के सामरिक महत्व को समझ लेंगे तो बिल्कुल स्पष्ट हो जाएगा कि यह लगातार ukraine के निशाने पर क्यों रहा है, क्योंकि ये पहला हमला नहीं है। अक्टूबर 2022 में भी ये हमला हो चुका। इस सामरिक महत्व को, Crimea के सामरिक महत्व को दो दृष्टिकोणों के अंतर्गत देख सकते हैं आप। एक, रूस द्वारा अपने पूर्वी बॉर्डर में एक सुरक्षा बफर, यानी सुरक्षात्मक दृष्टिकोण से एक सुरक्षात्मक बफर जोन के निर्माण के अंतर्गत, और दूसरा इसका महत्व है आर्थिक। इन दोनों महत्व को हम देखेंगे। जैसे ही इस युद्ध की शुरुआत फरवरी 2022 में हुई थी, तो सबसे पहले रशिया ने ukraine के पूर्वी हिस्से में पड़ने वाले डोनेस्क क्षेत्र पर हमला किया था। डोनेस्क क्षेत्र के दो हिस्से हैं, दो ओब्लास्ट हैं। ओब्लास्ट का मतलब होता है प्रशासनिक इकाई।
प्रशासनिक इकाई। तो डोनबास क्षेत्र की दो प्रशासनिक इकाई है, लुहांस्क जो उत्तर में पड़ती है और डोनेस्क। इन्हीं क्षेत्रों पर सबसे पहले हमले हुए और इन पर हमला करने का कारण यह था कि वर्ष 2014 में जो Crimea का क्षेत्र नियंत्रण में लिया गया था, रशिया एक लैंड कॉरिडोर मुख्य भूमि से उत्तर की मुख्य भूमि से बनाना चाहता था Crimea की तरफ, ताकि वो Crimea को सुरक्षित करके ब्लैक सागर पर अपने प्रभाव को बढ़ा सके। इस प्रभाव को वो क्यों बढ़ाना चाहता था, हम अभी चर्चा करेंगे आर्थिक महत्व के अंतर्गत। इसलिए सबसे पहले इस क्षेत्र को नियंत्रण में लाने का प्रयास किया गया। आपने पिछले साल एक बहुत भयंकर लड़ाई मरियोपोल की सुनी होगी। ये मरियोपोल एक बहुत ही स्ट्रेटेजिक क्षेत्र है और मरियोपोल की लड़ाई के बाद एक लैंड कॉरिडोर Crimea से जोड़ने वाला रशिया बनाने में कामयाब हो गया था। और रशिया ने पिछले साल ही इसके चार क्षेत्रों पर, यानी लुहांस्क पर, डोनेस्क पर और यहाँ ज़पोरिजिया क्षेत्र पर और खेरसन पर अपने नियंत्रण को घोषित कर दिया था कि हमारा नियंत्रण स्थापित हो चुका है। बहुत बड़ा बफर जोन नहीं, लेकिन कुछ हद तक एक बफर जोन का निर्माण करने में कामयाब हो गया था। अपनी सुरक्षा के दृष्टिकोण से उसके लिए महत्वपूर्ण था। आर्थिक दृष्टिकोण से क्या महत्व है? आर्थिक दृष्टिकोण से महत्व को हम तीन तीन दृष्टियों से समझ सकते हैं। पहला, क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल और रिफाइंड ऑयल के संदर्भ में। ये एक ऐसा क्षेत्र है कि ये जो ब्लैक सी पड़ता है, इस ब्लैक सी से प्रारंभ से ही तीन देश प्रमुख रूप से क्रूड ऑयल और रिफाइंड ऑयल उत्पादों का निर्यात करते हैं। इनमें कौन-कौन से देश प्रमुख हैं? रशिया, यही रशिया के नीचे यहाँ पड़ने वाला जॉर्जिया के इधर एक देश है अजरबैजान, और एक मध्य एशिया के देश कजाकिस्तान। इन देशों का प्रमुख रूप से ऑयल का निर्यात इस ब्लैक सी से होकर के जाता था। ब्लैक सी पर अपने प्रभाव के नियंत्रण के लिए जरूरी क्या है? Crimea पर नियंत्रण। और Crimea पर नियंत्रण के लिए जरूरी रशिया की मुख्य भूमि से यहाँ कौन जोड़ता है? ये ब्रिज जोड़ता है। इसलिए ब्रिज लगातार निशाने पर रहा। ब्लैक सी के इस पूर्वी हिस्से से पश्चिमी हिस्से तक प्रति वर्ष ये माना जाता है कि 2 लाख बैरल ऑयल का ट्रांसपोर्टेशन होता है। ये इसका महत्व है। साथ ही इस क्षेत्र को दुनिया का ब्रेड बास्केट भी कहा जाता है। जैसा मैंने बताया कि दूसरे क्षेत्र के अंतर्गत हम एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के निर्यात, यहाँ से होने वाले निर्यात को समझ सकते हैं। इस क्षेत्र से, इस क्षेत्र को दुनिया का ब्रेड बास्केट कहा जाता है। ब्रेड बास्केट क्यों कहा जाता है? क्योंकि यूरोपियन कमीशन के आंकड़ों के अनुसार, यूरोपियन कमीशन के आंकड़ों के अनुसार पूरे दुनिया में Ukraine गेहूं की 10 प्रतिशत आपूर्ति के लिए जिम्मेदार है। बाजरे की लगभग 13 प्रतिशत, ये युद्ध शुरू होने से पहले के आंकड़े हैं, और मक्का की लगभग 15 प्रतिशत आपूर्ति के लिए जिम्मेदार है। साथ ही तीसरे दृष्टिकोण के अंतर्गत आप तेल की स्थिति भी देख सकते हैं, वेजिटेबल ऑयल। Ukraine प्रतिवर्ष वेजिटेबल ऑयल प्रतिवर्ष लगभग 4.9 मिलियन मैट्रिक टन का निर्यात पूरे विश्व भर में करता है। आप देख सकते हैं कि जब रशिया यूक्रेन युद्ध की शुरुआत फरवरी 2022 में हुई तो पूरी दुनिया में अचानक एनर्जी प्राइसेस और फूड प्राइसेस बढ़ने शुरू हो गए। वो इसीलिए क्योंकि ये आपूर्ति बाधित हो गई थी और इस आपूर्ति को दोबारा बहाल करने के लिए ही जुलाई 2022 में रशिया और यूक्रेन के मध्य यूनाइटेड नेशन और तुर्की टर्की की मध्यस्थता में एक समझौता हुआ, जिसको हम कहते हैं ब्लैक सी ग्रेन डील। वो इसके महत्व को ध्यान में रखते ही हुआ था। इस समझौते की मियाद कल यानी 17 जुलाई को समाप्त हो गई और अभी तक रशिया ने इसको रिन्यू नहीं किया है। और अब इस हमले के बाद रशिया इसको रिन्यू करेगा या नहीं करेगा, ये अपने आप में एक प्रश्न बन चुका है। तो ये पूरा महत्व है ब्लैक सी का और Crimea का। साथ ही Ukraine इस पर हमला क्यों करना चाहता है? क्योंकि इस पेनिनसुला का रशिया के लिए न केवल आर्थिक महत्व है Crimea पेनिनसुला का, बल्कि एक प्रतीकात्मक महत्व भी है। क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि एक्सपर्ट ये भी मानते हैं कि इस संघर्ष की शुरुआत बेसिकली फरवरी मार्च 2014 में तभी हो गई थी जब रशिया ने इस पर इसको नियंत्रण में लिया था। तो Crimea पर किसी भी प्रकार का नियंत्रण को कमजोर करने का प्रयास Ukraine का रहता है, ताकि वो दुनिया के सामने ये प्रस्तुत कर सके कि रशिया ने जो Crimea को नियंत्रण में लिया है वो इसको संभाल नहीं पा रहा है। यानी एक स्ट्रेटेजिक दृष्टिकोण से Ukraine पूरे विश्व को दिखाना चाहता है कि रशिया अपने रणनीतिक उद्देश्यों में सफल नहीं हो पाया है Crimea और अन्य क्षेत्रों को हासिल करके। इसलिए लगातार दूसरी बार Ukraine के निशाने पर Crimea ब्रिज आया है। ये इसका सामरिक महत्व है। अंत में एक प्रश्न देख लेते हैं जो IAS की मुख्य परीक्षा से जुड़ा हुआ है। रूस द्वारा पूर्वी Ukraine के नियंत्रण में लिए गए क्षेत्रों के अंतर्गत Crimea के सामरिक महत्व को विश्लेषित कीजिए। साथ ही रूस यूक्रेन संघर्ष में Crimea पर नियंत्रण के प्रतीकात्मक स्वरूप को भी स्पष्ट कीजिए।
आप हमें कमेंट बॉक्स में इस प्रश्न के उत्तर का फॉर्मेट बना करके दे सकते हैं। हमारी भी कोशिश रहेगी कि इसका एक बेहतर फॉर्मेट आपको उपलब्ध करा सकें। आपको ये सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ये भी ज़रूर लिखिए। फिर से मुलाकात होगी आपसे एक नए सेशन में। बहुत बहुत धन्यवाद।